Hi guys, this is Preeti, welcome to Achievers online classes. तो गाइस जिन भी स्टूडेंट्स का आज HTET 2022 PGT का पेपर था, तो गाइस इस वीडियो में आप सबको Reasoning से जितने भी गाइस क्वेश्चन आए थे आपके HTET PGT के पेपर में, उसका सॉल्यूशन जो मैं आपको बताने जा रही हूँ गाइस, इस वीडियो से आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके कितने क्वेश्चन जो है ठीक है और कितने गलत हैं। तो गाइस आइए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा Reasoning का ये सेक्शन। जैसा कि आप सबको स्क्रीन पे पहला Reasoning का क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 64 शो हो रहा है। तो गाइज इसमें क्या करना था मैं आप सबको बता देती हूँ। जैसे कि पहले पहले लेटर का कनेक्शन पहले लेटर के साथ होता है, जैसे कि Z का X के साथ होगा, X का V के साथ। आप सबको पता है कि Z होता है वो 26 नंबर पे होता है, आपका X 24 नंबर पे होता है। इसी तरीके से V आपका 22 है, आपका T जो है गाइज वो आपका 20 है, R आपका 18 है, ठीक है, P आपका 16 है। ऑफकोर्स ही बात है दो दो के गैप पे आपका सबसे पहले N 14 नंबर पे आना चाहिए। तो इसका मतलब नीचे वाले क्वेश्चन तो जो ऑप्शंस थे गाइज वो बिल्कुल कैंसिल हो चुके हैं। ओके, तो सबसे पहले तो गाइज एन ही आएगा, इसका मतलब फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन में से आपका हो सकता है। उसके बाद गाइज नेक्स्ट क्या है, ये देखिए अगर आप इसका लास्ट का लेटर देखें ना, क्योंकि दोनों में पहले में एन है, लास्ट का अगर लेटर देखें तो या तो टी आएगा या एस आएगा। अगर आप लास्ट वाले लेटर्स को नोट करें तो यहाँ लिखा है गाइज ए, फिर लिखा है डी, फिर आपका लिखा है गाइस जी, फिर लिखा है जे, फिर एम, फिर पी। आप सबको पता है ये 1 होता है, 4 होता है, 7, ये 10, ये 13, ये 16। देन 3 3 के गैप पे देखो सब में 3 3 का इंक्रीज हो रहा है, तो 16 में भी 3 ऐड होके यहाँ पर एस आ जाएगा जो कि 19 नंबर पे होगा। इसका मतलब आप यहाँ ऑप्शन नंबर 3 लगा सकते हो। लेकिन अगर आपको बीच का 26 76 देखना है ना कि किस तरीके से आया, तो मैं आप सबको बताती हूँ इसकी सीरीज क्या है, आप ध्यान से नोट कीजिए। यहाँ पर गाइस क्या बना है, 1 multiply 1 plus 1 is equal to 2, ठीक है। उसके बाद गाइस नेक्स्ट बना है 2 multiply 2 plus 2 is equal to 4, ठीक है। उसके बाद बना है 6 multiply 3 plus 3 is equal to guys 21। उसके बाद 21 multiply 4 plus 4 is equal to guys बना है आपका 88। फिर 88 मल्टीप्लाई 5 प्लस में 5 बना है आपका, ये आपका आएगा 445, ठीक है। उसके बाद 445 इसको मल्टीप्लाई 6 प्लस 6 करेंगे तो गाइज आपके सामने आएगा 2676। देन आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ बढ़ते हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है गाइज कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन नंबर 66। अगला क्वेश्चन है गाइज मेरा, देखिए पार्टिकल का जो कोड है गाइज वो है U S B Q F M D J. ध्यान से देखना, इजोटी वाली ट्रिक ही गाइज आपके यहाँ पर लग रही है। देखिए गाइज ध्यान से, यहाँ पर गाइज क्या हो रहा है, जैसे कि यहाँ पर आपका पी है, ये नंबर 16 है, तो ये चार चार के पेयर बन रहे हैं। पी से गाइस क्यू बन रहा है, टी से यू बन रहा है, मतलब 20 से 21, ए से बी बन रहा है, आर से एस बन रहा है। मतलब आप सभी में देखो प्लस वन प्लस वन का जो है इंक्रीमेंट यहाँ पर हो रहा है। इसी तरीके से जो लास्ट के 4 है, आई से जे बन रहा है, मतलब 9 से 10 बन रहा है, 5 से 6 बन रहा है, 3 से 4 बन रहा है, 12 से 13 बन रहा है। इसी तरीके से आपने इसमें भी पहले 4 देखने हैं, जैसे कि डी है तो उससे यहाँ पर ई बनेगा, यू से गाइस बी बनेगा, ओ से क्या बनेगा बताओ, ओ पी और C D, then V D P E. इसी तरीके से ये देखिए टी से यू बनेगा, एम से गाइस क्या बनेगा, एन बनेगा, एम एन ओ बनेगा और ई से गाइस क्या बनेगा, गाइस आपका बनेगा एफ। देन ये कौन सा ऑप्शन है, V D P E U O F N, option number third, ठीक है। आंसर मैच करते जाइएगा अपना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, देखिए लड़कियों की एक पंक्ति में ए बाईं ओर से दसवें स्थान पर है, इसका मतलब जो ए है गाइस वो बाईं ओर से जो है दसवें स्थान पर है, ठीक है। और जो पी, जो बी है गाइस वो दाईं ओर से जो है वो चौदहवें स्थान पर है। इन दोनों ने अपने प्लेस को चेंज कर लिया, बी इधर आ गया, इधर आ गया। अब ये कह रहे हैं चेंज करने के बाद ए बाईं ओर से चौबीस हो जाता है, इसका मतलब जो ए है वो यहाँ पर आएगा। पंक्ति में कुल जो है लड़कियां बतानी है, एक पर्सन की दोनों साइड की पोजीशनिंग आ गई, जैसे कि एक ही आई है, मतलब ए बाईं ओर से चौदह है और दाईं ओर से चौबीस में है, इसका मतलब टोटल कितना हो गया अठतीस। एक पर्सन को दो बार काउंट कर लिया, इसी वजह से इसमें से एक को लेस किया, हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर थर्टी, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री थर्टी सेवन, ठीक है। I hope सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए गाइज, इन्होंने लिखा है डी सी और ई से लंबा है। एक बार खुद देखो, डी जो है वो सी और ई से लंबा है। अगर डी सी और ई से लंबा है या ई और सी से लंबा है, बात तो एक ही है, ठीक है। उसके बाद लिखा है ए ई से अधिक लंबा नहीं है। अगर ए ई से अधिक लंबा नहीं है, इसका मतलब ए जो है वो ई से छोटा है, ठीक है। उसके बाद लिखा है सी ए से लंबा है, जो सी है ना वो ए से लंबा है, सी ए से लंबा है। समझ गए बात को? जैसे इन्होंने लिखा ना कि ये ई ऊपर आएगा और ए नीचे, मैं सारे बड़ों को ऊपर लिख रही हूँ, छोटों को नीचे लिख रही हूँ। उसी तरीके से बी और डी का कैसे होगा, डी बी से अधिक लंबा नहीं है, डी बी से अधिक लंबा नहीं है, इसका मतलब बी के नीचे गाइस डी आएगा, ठीक है। अब आपने इसको किस तरीके से जो है बनाना है, जैसा कि ई है, ठीक है, ये देखो जैसे कि बी है वो डी के ऊपर है, तो हम बी को यहाँ पर लिख देते हैं डी के ऊपर। जो ई है ना, जो ए है, ई और सी दोनों के नीचे है, देन ए को आप यहीं पर ही फिक्स कर सकते हो, चाहे ई और सी ऐसे हो चाहे सी और ई हो। तो इनमें से सबसे लंबा जो गाइज वो बी है, देन आप इसका ऑप्शन नंबर सेकंड आंसर दे सकते हो, ठीक है। उसके बाद गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लड़की के फोटोग्राफ की ओर इंगित करते हुए एक्स ने कहा, एक्स कह रहा है मेरे दादाजी, मतलब गाइज ये एक्स का पता तो है नहीं, लड़का है लड़की है कौन है, ठीक है। लड़की की तरफ इंगित करते हुए एक्स ने कहा, ठीक है, ओके चलो एक्स ने क्या कहा है, मेरे दादाजी, तो पहले इसके पिता हो गए और पिता के पिता, ये नंबर टू ले लिया, ठीक है। मेरे दादाजी का इकलौता पुत्र मतलब ये हो गया, ठीक है। इकलौते पुत्र की गाइस लड़की, इकलौते पुत्र की लड़की नंबर चार, तो लड़की एक्स से किस तरीके से संबंधित है। अब यहाँ पर ध्यान से देखो, यहाँ पर आंसर बहन आएगा, क्योंकि जिसका नेम पहले होता है उसका रिश्ता बताना होता है, और ये जो लड़की है मतलब जिसके ऊपर क्वेश्चन खत्म हुआ, इसका मतलब फोटोग्राफ में वही पर्सन है, तो ये लड़की जो है एक्स की क्या लगेगी, सीधी सी बात है, तो आपको लड़की बतानी एक्स की बहन लगती है, ओके। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। ये देखिए गाइस इस क्वेश्चन के अंदर गाइस क्या हो रहा है, ध्यान से देखिए, यहाँ पर गाइस हो रहा है आपका प्लस टेन, ठीक है। उसी तरीके से नेक्स्ट हो रहा है प्लस नाइन, फिर आपका गाइस हो रहा है प्लस टेन, फिर उसके बाद सत्ताईस हो रहा है, फिर उसके बाद दस हो रहा है, फिर आपका गाइस इक्यावन हो रहा है, ठीक है। इसी तरीके से फिर से आपका दस हो रहा है। तो गाइज आपको एक सौ तीस के बाद का नेक्स्ट नंबर बताना है। यहाँ पर गाइज क्या हो रहा है, जैसे कि नौ है, इसका सत्ताईस के साथ कनेक्शन, एक छोड़ के एक है। उसी तरीके से सत्ताईस का इक्यावन के साथ कनेक्शन, अगर आप यहाँ पर देखेंगे ना तो नौ से सत्ताईस बना, इसका मतलब इसमें कितना ऐड किया होगा भाई, प्लस में अठारह किया होगा। इसी तरीके से सत्तावन से इक्यावन से जो है सत्ताईस सॉरी सत्ताईस से जो गाइज इक्यावन बना है तो गाइज यहाँ पर कितना आया होगा, चौबीस आया होगा। इसका मतलब कितना इंक्रीमेंट हो रहा है, सिक्स का। तो चौबीस में भी गाइज छः को जोड़ेंगे तो गाइज यहाँ पर कितना आएगा, तीस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर गाइज आपका आ जाएगा तीस, मतलब पहले अठारह फिर चौबीस फिर तीस। फिर आपने गाइस क्या करना है, ये जो तीस है इसको इक्यावन के अंदर जोड़ोगे, जब इक्यावन के अंदर जोड़ोगे तो आपका यहाँ इक्यावन आएगा और इक्यावन को एक सौ तीस के अंदर जोड़ोगे तो आप सबका आंसर जो है दो सौ ग्यारह आएगा। देन आपका फाइनल आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड दो सौ ग्यारह, ठीक है। देखो नौ से सत्ताईस बनाया, सत्ताईस से इक्यावन, नौ से सत्ताईस में अठारह का गैप, सत्ताईस से इक्यावन में चौबीस का गैप। तो इसी तरीके से चौबीस में भी छः ऐड करके आप यहाँ पर तीस लिख दो और तीस को जो है इक्यावन में ऐड कर दो, जो आपका नेक्स्ट आ जाएगा यहाँ पर इक्यासी और इक्यासी को एक सौ तीस में जमा करके आप आंसर दे सकते हो दो सौ ग्यारह, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, सूर्योदय के समय एक्स और वाई दोनों एक दूसरे की तरफ मुंह करके खड़े हैं, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आप सभी को कहा हुआ है, ये परछाई वाला क्वेश्चन है। सुबह के टाइम जो सन होता है आपका कहाँ पर होता है, ईस्ट में। तो शेडो जो है, जो आपकी परछाई होती है, वो बिल्कुल उसके अपोजिट जो है गाइस वेस्ट में बनेगी, ठीक है। अब देखो इन्होंने लिखा यदि वाई की परछाई एक्स के दाईं ओर पड़ रही हो, ठीक है। यहाँ पर एक पर्सन है, पर्सन कौन सा लेना है गाइस, आपको यहाँ पर पर्सन लेना है। सबसे पहले उस पर्सन का नाम लेना है जिसके दाईं बाईं परछाई पड़ रही है, तो वो कौन है, एक्स। उसके बाद गाइज आपको लेफ्ट राइट लेना है, तो यहाँ पर गाइज क्या पड़ रहा है, राइट, और आपकी जो डायरेक्शन बनेगी गो वो बनेगी गाइज वेस्ट। अब आपके सामने मैं फिगर बनाकर दिखा रही हूँ, ये देखिए, ये मैंने गाइज फिगर बनाई, ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया आपका साउथ, ये हो गया आपका ईस्ट, ये हो गया आपका वेस्ट, ये हो गया आपका राइट हैंड, ये हो गया लेफ्ट हैंड, ये राइट के अपोजिट लेफ्ट, लेफ्ट के अपोजिट राइट। इसी तरीके से यहाँ पर राइट, यहाँ पर लेफ्ट और यहाँ पर लेफ्ट, यहाँ पर राइट। अब इसमें आपने करना क्या है, कुछ भी नहीं करना। देखो किसी भी पर्सन, मान लो उस पर्सन का नाम एक्स है, राइट हैंड वेस्ट में कब होता है मुझे बताओ। राइट हैंड वेस्ट में तब होता है जब उस पर्सन का फेस कहाँ पर होता है, साउथ में। इसका मतलब जो एक्स है उसका जो फेस होगा गाइस वो कहाँ पर होगा भाई, साउथ में होगा। लेकिन आपसे इसमें किसका फेस पूछा है भाई, वाई का पूछा है। देन इसके बिल्कुल ही अपोजिट आएगा और आप सबका आंसर क्या आएगा, नॉर्थ। देन आप इसका जो आंसर है उत्तर दिशा जो है फाइनली लगा सकते हैं। तो गाइज ये था आपका PGT HTET 2022 का paper solution. Guys I hope सभी को काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा और कल, कल भी इसी तरीके से हम TGT और पीआरटी के जो पेपर होंगे उनका सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much, bye bye bye.